नमस्कार दोस्तों, Real Web में एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप अपने फ़ोन में Text Repeater एप्लीकेशन को कैसे यूज़ करेंगे। तो गाइस अगर आप भी जानना चाहते हो कि Text Repeater एप्लीकेशन क्या है और इस एप्लीकेशन को हम अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करें, तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। तो गाइस सबसे पहले इसके लिए आपको करना क्या होगा, प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाके आपको सर्च करना है Text Repeater और ये एप्लीकेशन आपके सामने आ जाएगी। इसे अपने फ़ोन में डाउनलोड करना है और डाउनलोड करने के बाद यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि ये एप्लीकेशन है क्या। तो बेसिकली ये जो एप्लीकेशन है Text Repeater एप्लीकेशन है, जिससे कि गाइस आप जो है किसी भी टेक्स्ट को आप जो है कई बार जो मैनी टाइम्स आप जो उसे रिपीट कर सकते हो। जैसा कि फॉर एग्जांपल यहाँ आपने आपने लिखा I love you, ठीक है ना, इसे आप जो हंड्रेड बार यहाँ पर थाउजेंड बार आप रिपीट करना चाहते हो तो उसे यहाँ पर कर सकते हो। जिससे कि गाइस एक बार लिखेंगे और यहाँ पर आपको जो डिटेल डालनी है उसके बाद रिपीट टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करके आप जो है जितनी बार रिपीट करवाना चाहते हो उतने बार रिपीट कर पाएंगे, ठीक है ना। तो इस तरह से आप जो ये रिपीटेड टेक्स्ट एप्लीकेशन को यूज़ करते हैं, ठीक है ना। तो कैसे एप्लीकेशन को यूज़ करना चलिए मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले एप्लीकेशन को हम ओपन करेंगे और गाइस जैसे यहाँ पर हम इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद सबसे पहले ये एप्लीकेशन हमारे सामने थोड़ा सा लोडिंग लेगा। लोडिंग लेने के बाद ये एप्लीकेशन हमारे सामने ओपन हो जाएगी, ठीक है ना। तो यहाँ पर सबसे पहले देखते तो इस तरह से एप्लीकेशन हमारे सामने आ चुकी है। अब गाइस यहाँ पर टाइप your text here वाला ऑप्शन है, ठीक है ना। तो फॉर एग्जाम्पल मैं अपना जो है नेम यहाँ पर डाल देता हूँ, ठीक है ना। तो चलिए मैं अपना जो नेम है वो यहाँ पर डाल देता हूँ। मैंने यहाँ पर अपना नेम डाल दिया, ठीक है ना। फॉर एग्जांपल यहाँ पर हंड्रेड लिखा हुआ है, मैं यहाँ पर क्या करता हूँ फिफ्टी बार लिखता हूँ, ठीक है ना। यहाँ पर हंड्रेड बार है, जितनी भी बार आप करना चाहते हो यहाँ पर आप जो है कर सकते हो। तो चलिए यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, फिफ्टी यहाँ पर लिखता हूँ। फिफ्टी बार मैं जो है अपना यहाँ पर नेम जो है वो रिपीट करना चाहता हूँ, ठीक है ना। चलिए मैं फिफ्टी मैंने लिख लिया। अब गाइस यहाँ पर रिपीट टेक्स्ट के ऊपर हम क्लिक करेंगे तो जैसे यहाँ पर हम रिपीट टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे देखते तो फिफ्टी बार यहाँ पर मेरा जो नेम है वो यहाँ पर आ चुका है, ठीक है ना। अब गाइस अगर आप स्पेस लेना चाहते हो इसके अंदर तो स्पेस भी यहाँ पर आप जो ले सकते हो। सेटिंग के अंदर आपको ऑप्शन मिलता है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको जो अलग सेटिंग्स मिल जाती है, ठीक है ना। जिससे कि गाइस यहाँ पर आप इस सेटिंग को अपने फ़ोन में यूज़ करके अपना जो टेक्स्ट का जो स्पेस है वगैरह जो लाइन है वो यहाँ पर जो है लगा सकते हो। जिस तरह से आपको लगानी है, यहाँ पर आपको सेटिंग चेंज करनी है वो सेटिंग आप जो है चेंज कर सकते हो, ठीक है ना। इसके अंदर बहुत सारे ऑप्शंस आपको जो है देखने को मिल जाते हैं, ठीक है ना। अगर आपको स्पेस देना तो मार्क के ऊपर आपको टिक कर लेना है, जिससे कि आपको जो है स्पेस मिल जाएगा, ठीक है ना। तो इस तरह से गाइस देख तो मैंने अपना नेम डाल दिया। उसके बाद यहाँ पर जो है फिफ्टी टाइम यहाँ पर मैंने लिख लिया। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो नेम जो फिफ्टी बार यहाँ पर आ चुका है, ठीक है ना। अब गाइस यहाँ पर डायरेक्टली आप कॉपी कर सकते हो, यहाँ पर कहीं पर इसे शेयर करना है तो शेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से डायरेक्टली भी आप जो इसे शेयर कर पाएंगे, ठीक है ना। व्हाट्सअप, फेसबुक, इंस्टाग्राम कहीं पर भी इसे शेयर करना है वहाँ पर इसे शेयर कर पाएंगे, ठीक है ना। देख सकते हो यहाँ पर शेयर वाले ऑप्शन पर आ चुके हैं। हम व्हाट्सअप पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर व्हाट्सअप के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ से हम व्हाट्सअप के ऊपर भी इसे जो है शेयर कर पाएंगे, ठीक है ना। यहाँ पर शेयर करेंगे तो देखते हो फिफ्टी बार अपना जो नेम है वो यहाँ पर शेयर हो जाएगा। तो इस तरह से गाइज इस एप्लीकेशन को Text Repeater एप्लीकेशन को यूज़ करके आप जो अपने टेक्स्ट को कई बार जो है रिपीट कर सकते हो और कहीं पर भी इसे शेयर कर सकते हो। तो गाइज अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।